नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का anaadi tv में। मैं हूं आपके साथ अस्मिता। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। विजयपुर से आपको खबर बता रहे हैं, जहां कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। रामनिवास रावत बीजेपी में शामिल हुए हैं। उनके साथ ही कई समर्थकों ने पार्टी का दामन थामा है। मुरैना महापौर शारदा सोलंकी भी बीजेपी में शामिल हुई है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने सदस्यता दिलाई है। तो कांग्रेस को बड़ा झटका यहां पर लगा है। रामनिवास रावत बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। कुछ देर पहले ही ट्वीट आया था बीजेपी नेता का, रमेश मेंदोला का, 12 बजे के को लेकर जो है ट्वीट आया था। उसके बाद से ही ये कहा जा रहा था कि बड़ा झटका यहाँ पर बीजेपी को माफ कीजिएगा, कांग्रेस को लग सकता है, क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं, कल भी हमने देखा किस तरह से कांग्रेस के इंदौर से प्रत्याशी जो है वो बीजेपी में शामिल हुए। अक्षय कांति बम कल बीजेपी में शामिल हुए। आज एक और बड़ा झटका, रामनिवास नेताम ने जो है बीजेपी की सदस्यता ग्रहण कर ली है। रामनिवास रावत बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। ज्यादा जानकारी ले लेंगे, हमारे साथ हमारे ब्यूरो हेड ब्रजेश चौकसी जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। ब्रजेश जी, जिस तरह से ये कहा जा रहा था, सुबह से ही कयास लगाए जा रहे थे कि आज भी बड़ा झटका कांग्रेस को लग सकता है, नतीजन रामनिवास रावत बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। छह बार के विधायक रहे, पार्टी को बड़ा झटका लगा है।
के विधायक हैं, कार्यकारी अध्यक्ष रहे हैं कांग्रेस के और सिंधिया के समर्थक माने जाते हैं। जब ज्योतिरादित्य सिंधिया बीजेपी में शामिल हुए थे तब ऐसा माना जा रहा था कि सिंधिया के साथ जो अन्य विधायक आए उनके साथ रामनिवास रावत।
भी शामिल हो सकते हैं, लेकिन उस समय रामनिवास रावत बीजेपी में नहीं आए थे। पिछले कई दिनों से अटकलें चल रही थी कि रामनिवास रावत बीजेपी में आ सकते हैं और बीडी शर्मा ने आज ही स्पष्ट कर दिया था कि वो बीजेपी में आने वाले हैं। इससे पहले भी उनकी चर्चा बीजेपी से लगातार हो रही थी, लेकिन कहा जा रहा था कि बीच में राहुल गांधी ने उनको मना लिया है, लेकिन उन पर परिवार का प्रेशर था, बेटे का प्रेशर था और वो खुद कह रहे थे कि मुरैना में जो उम्मीदवार बनाया है कांग्रेस ने लोकसभा का, वो उनकी सहमति से नहीं बना, वो खुद चुनाव लड़ना चाहते थे।
जी।
हालांकि दो हज़ार चौदह में भी वो चुनाव लड़े थे लोकसभा का, लेकिन हार गए थे। रामनिवास रावत एक बड़ा चेहरा है मुरैना संसदीय क्षेत्र के रूप में माने आप, सामाजिक उनकी एक प्रतिष्ठा है, लगातार विधायक चुने गए हैं। उनके बेटे का प्रेशर था उनके ऊपर कि वो बीजेपी में जाएं, क्योंकि बीजेपी में भविष्य दिख रहा था। तो निश्चित तौर पर वो बीजेपी में आज शामिल हो गए हैं अधिकृत रूप से। और इससे पहले उन्होंने मीणा समाज की, रावत समाज की एक बड़ी पंचायत बुलाई थी और सर उनसे इसमें राय मांगी थी, सर्वसम्मति से वो आए हैं। तो इससे बीजेपी को लोकसभा चुनाव में बड़ा फायदा होगा। रामनिवास रावत जैसा बड़ा चेहरा आने से निश्चित तौर पर मुरैना में बीजेपी मजबूत होगी और हो सकता है कि उन्हें विधानसभा चुनाव लड़ाने के बाद अभी कैबिनेट मंत्री का दर्जा दे दिया जाए, कैबिनेट मंत्री बना दिया जाए, बाद में उन्हें चुनाव लड़ाया जाए और अगली बार उनके बेटे को चुनाव मैदान में उतारा जाए उनकी जगह पे। जो भी बीजेपी से उनका समझौता हुआ उस अनुसार आगे की कार्रवाई होगी, लेकिन कांग्रेस के लिए लगातार झटके पे झटके मिल रहे हैं।
बिल्कुल।
इंदौर का झटका अभी मिला था कल और आज फिर देखिए रामनिवास रावत के रूप में। इस पे पहले भी एक विधायक हमने देखा है छिंदवाड़ा से आ चुके हैं, तो दो कांग्रेस के मौजूदा विधायक बीजेपी में आ चुके हैं और हो सकता है कि जब तक चुनाव चल रहे हैं, चुनावी प्रक्रिया चल रही है, और भी कांग्रेस के विधायक और बड़े नेता आ सकते हैं। रावत आज अपने बड़ी संख्या में समर्थकों के साथ आए हैं और उनकी ज्वाइनिंग हुई है बीजेपी में, इससे बीजेपी उत्साहित है और कांग्रेस का कार्यकर्ता जरूर हतोत्साहित हुआ होगा, उसका जोश कम हुआ होगा, जिससे कांग्रेस को नुकसान उठाना पड़ सकता है मध्य प्रदेश में।
बिल्कुल ब्रजेश जी, जिस प्रकार से हम देख रहे हैं कि लगातार जो है दल बदल का दौर बदस्तूर जारी है, कांग्रेस के बड़े बड़े चेहरे बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। रामनिवास जी की अगर हम बात करें तो उनको लेकर कहा जा रहा है कि पिछले एक महीने से ही ये पटकथा जो है लिखी जा रही है, काफी दिनों से उनकी नाराजगी देखने को मिल रही है, खासकर टिकट को लेकर यहाँ पर बताया जा रहा है कि नाराज चल रहे थे पार्टी से।
निश्चित तौर पर हम कांग्रेस में देखते हैं कि किस तरह से गुटबाजी होती है। यदि एक नेता पावरफुल होता है तो वो दूसरे गुट के नेताओं को उतनी तवज्जो नहीं देता। रामनिवास रावत निश्चित तौर पर जब सिंधिया आए थे संदिग्ध नज़रों से देखा जा रहा था उनको, लेकिन वो कांग्रेस में बने रहे, उनको विधानसभा का चुनाव भी लड़ाया गया बाद में, और जब वो सिंधिया के साथ नहीं आए तो उनको चुनाव लड़ाने के बाद जिस तरह से वो चुनाव जीते थे, लेकिन इसके बाद पे हाशिए पर चल रहे थे। उनको कार्यकारी अध्यक्ष एक बार पहले बनाया गया था, लेकिन सिर्फ वो कागजों में अध्यक्ष के रूप में रहे, इसके अलावा उनकी कोई भूमिका नहीं रही थी। वो मुरैना चुनाव की जो हम बात कर रहे हैं, लोकसभा के उम्मीदवार की बात कर रहे हैं, उसमें भी हमने देखा है कि उन्होंने नाराजगी जाहिर की थी कि उनकी सहमति नहीं ली गई है। तो ये जीतू पटवारी के लिए पर भी एक सवालिया निशान है कि उनके आने के बाद लगातार कांग्रेस के अच्छे चेहरे, बड़े चेहरे और लोकप्रिय जो लगातार चुनाव जीतते रहे, ऐसे लोग यदि बीजेपी में जा रहे हैं तो निश्चित तौर पर ये नेतृत्व का, प्रदेश नेतृत्व पर भी सवाल उठता है। और रामनिवास रावत, रावत के बारे में कहा जा रहा है कि अभी राहुल गांधी से उनकी बात हुई थी, राहुल गांधी ने कहा था कि मुझे बताया गया कि आप खुद चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं, लेकिन रावत ने कहा कि मैं चुनाव लड़ना चाहता था। तो जो कांग्रेस का जो आला कमान है उसको ही मध्य प्रदेश के नेता किस तरह से गुमराह कर रहे हैं, इससे स्पष्ट होता है।
बिल्कुल।
तो रामनिवास रावत को जब लगा होगा कि मध्य प्रदेश में उनकी कोई पूछ परख नहीं है और मध्य प्रदेश के नेता अब उनके साथ इस तरह का व्यवहार कर रहे हैं, तो भविष्य में भी हो सकता है। और रावत, रावत से हालांकि राहुल गांधी ने कहा था कि भविष्य में आपके बारे में जो भी निर्णय लेंगे आपके क्षेत्र के बारे में वो, वो खुद ध्यान रखेंगे उसका, लेकिन इसके बावजूद भी उन्हें कहीं ना कहीं शंका रही होगी। और जो बेटे का मैंने कहा प्रेशर है, परिवार का प्रेशर है कि राजनीतिक भविष्य को देखते हुए उन्होंने बीजेपी में आना ही उचित समझा।
बिल्कुल। बिल्कुल ब्रजेश जी, अगर हम इनके पॉलिटिकल करियर की बात करें तो अच्छा खासा इनका इतिहास रहा है, छह बार के विधायक रहे और काफ़ी अच्छा तजुर्बा है। लेकिन जिस प्रकार से आपने जिक्र किया कि हाशिए पर चल रहे थे कांग्रेस में, अब बीजेपी में शामिल हो गए, तो अब क्या लगता है बीजेपी में इनका कद बढ़ेगा?
निश्चित तौर पर अच्छे वक्ता हैं, राजनीतिक के अच्छे जानकार हैं, वो लगातार जब छह बार विधायक रहे हैं तो लोकप्रिय भी हैं, जनता में भी उनकी पैठ है, तो इसका फ़ायदा बीजेपी उठाएगी। मैंने जो पहले भी कहा है कि हो सकता है उनको अभी कैबिनेट मंत्री बना दिया जाए, बाद में उपचुनाव के बाद उनको फिर मंत्री बने रहें, बरकरार रहें वो, और इसके बाद जब अगले विधानसभा चुनाव आएंगे तो उनके उनकी जगह उनके बेटे को वहाँ से उम्मीदवार बनाया जा सकता हो। तो एक तरह से उन्होंने राजनीति से संन्यास लेने की ये पटकथा लिखी हो, जो हम संभावना जता रहे हैं, और इस पर बीजेपी ने एक तरह से मोहर लगा दी होगी। पहले भी इस तरह से हुआ है, जैसे चौधरी राकेश सिंह चतुर्वेदी कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आए थे, उनके भाई मुकेश चौधरी को बीजेपी ने टिकट दिया था। हालांकि चौधरी राकेश सिंह चतुर्वेदी वापस कांग्रेस में जा चुके हैं, लेकिन उनके भाई अभी भी बीजेपी में बरकरार हैं। तो इस तरह की जो पटकथा होगी, जो जो वादे किए होंगे, जो डीलिंग हुई होगी बीजेपी से रावत की, उसके अनुसार आगे होगा। लेकिन निश्चित तौर पर अभी राजनीतिक भविष्य उनका बेहतर है फिलहाल, तो हम ये कह सकते हैं कि बीजेपी में आने के बाद से बीजेपी सत्ता में है, सत्ता में रहने के साथ साथ यदि वो उपचुनाव भी लड़ेंगे तो लोकप्रिय भी हैं और लोगों से सहमति से आए हैं और बीजेपी का एक सपोर्ट है, तो वो फिर से चुनाव जीत सकते हैं और भविष्य उनके बेटे का यहाँ उज्जवल नजर आ रहा है, जिस तरह से उनसे एक वादा किया गया होगा।
बिल्कुल ब्रजेश जी, अगर हम बात करें, थोड़ी देर पहले ही हमने हमारे पास एक खबर आई थी, रमेश मेंदोला ने जो ट्वीट किया था 12 बजे वाला, जिसको लेकर काफी ज्यादा जो है सियासी गलियारों में हलचल मच गई थी। तो क्या हम इस ट्वीट को इस खबर से जोड़ सकते हैं? क्या हम कह सकते हैं कि ये आ, इसी का साइन दे रहे थे?
निश्चित तौर पर रमेश मंदोला, जिस तरह से कल मैंने इंदौर का जिक्र किया है कि अक्षय कांति बम बीजेपी में आए हैं, तो मंदोला पे सबकी नज़रें थीं और मंदोला ने आज जिस तरह से ट्वीट किया कि एक बड़ी खबर आपके पास आ सकती है बारह बजे और कमल का निशान बना, तो वो रामनिवास रावत की तरफ ही संकेत थी, क्योंकि कल से ही स्पष्ट हो चुका था कि आज रामनिवास रावत आ सकते हैं, लेकिन उन्होंने एक सस्पेंस बनाने के लिए, चर्चा में रहने के लिए कि और भी कोई बड़ा नाम आ सकता है, इंदौर से भी कोई आ सकता है, अन्य से भी, तो एक राजनीतिक गलियारों में हलचल पैदा करने के लिए और कांग्रेस में कम से कम हड़कंप पैदा करने के लिए रमेश मेंदोला ने यह ट्वीट किया होगा, जो निश्चित तौर पर रामनिवास रावत के लिए था, संकेत था एक। लेकिन राजनीतिक गलियारों में बीजेपी को पता था कि किसके लिए संकेत है राम, और खुद मेंदोला को भी पता था कि वो इशारों ही इशारों में क्या कहने वाले हैं। हालांकि स्पष्ट पहले ही हो चुका था कि रामनिवास रावत आज बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। तो आप जो कह रही हैं सही है कि वो संकेतों में राम रमेश मेंदोला ने रामनिवास रावत की तरफ ही इशारा किया था वो ट्वीट के जरिए।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो बड़ा झटका यहाँ पर एक बार फिर से कांग्रेस पार्टी को लगा है। अब देखने वाली बात होगी कि अब आगे जो है पार्टी क्या कुछ एक्शन लेती है और किस तरह से डैमेज कंट्रोल करती है, क्योंकि अब चुनावी समय है और ऐसे में जब इस प्रकार के नेता पार्टी का दामन छोड़ देते तो लिहाजा इसका खामियाजा कहीं ना कहीं पार्टी को भुगतना पड़ सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए ब्रजेश जी और तमाम जानकारी के लिए। तो देखिए, ब्रजेश जी ने हमें एक एक जानकारी दी, उन्होंने बताया कि किस तरह से कांग्रेस को यहाँ पर बड़ा झटका लगा है और अगर हम देखें तो काफी ज्यादा नुकसान यहाँ पर पार्टी को होता नजर आया है, जहां पर मिसकम्युनिकेशन एक बड़ी वजह है जो कि रामनिवास जी ने कांग्रेस को छोड़कर वो बीजेपी।